Hello guys, welcome again to our YouTube channel Knowledge Hunger. Happy Diwali. I hope आप अच्छे से यहाँ पर दिवाली सेलिब्रेट करें। तो आपने ये Digital Marketing training हमारा जो कोर्स है फ्री में, वो आपने यहाँ पर यूट्यूब पर आप देख ही रहे होंगे और सब्सक्राइब भी हमारे चैनल को कर रहे होंगे। आज हम बात करेंगे किस तरह से हम कर सकते हैं SEO एक real estate website का। हमारी पिछली वीडियो आप जरूर देख लें कि कैसे आप बना सकते हैं real estate website. अगर आप एक न्यू एजेंट हैं, नई कंपनी है, आपका अकेला रेरा रजिस्ट्रेशन है, या किसी भी तरह की आप यहाँ पर एजेंट हो गए या कंपनी खुद की हो गई, सोलो एंटरप्रेन्योर हो गए, या फिर किसी भी तरह का प्रोप्राइटरशिप है या SME है, जो भी यहाँ पर है, आप यहाँ पर ये वेबसाइट का ट्यूटोरियल देखकर आप अपनी एक वेबसाइट बना सकते हैं जो आपको हेल्प करेगा यहाँ पर एक ई स्टेट वेबसाइट बनाने के लिए। आज हम उस पर बात करेंगे कि किस तरह आप real estate website के लिए आप SEO करें, किस तरह से आप कीवर्ड ऑप्टिमाइज करें और कौन-कौन सी प्लगइन आपको हेल्प करेगी SEO करने के लिए, और किस तरह से आप अपनी वेबसाइट्स को सर्च कंसोल, Google Analytics और जो भी यहाँ पर टूल्स हैं Digital Marketing के, गूगल्स के द्वारा दिए हुए टूल्स जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं आपकी वेबसाइट को रैंक करने के लिए, आज हम उनके बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले logo introduction. So I hope SEO करने के लिए SEO Yoast जो प्लगइन है वो काफी आपको यहाँ पर अच्छा रहेगा। एक बार हम लोग SEO Yoast के जो वेबसाइट है वहां पर जाकर उसके पैकेजेस और वो क्या-क्या सर्विसेज यहाँ पर दे सकते हैं वो हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो आप yoast.com पर आ सकते हैं। आपको यहाँ पर हर तरह की आपको योस्ट से रिलेटेड सर्विसेज मिल जाएगी, जैसे Yoast for WordPress, Yoast for Shopify, other WordPress plugins, features overview. तो अगर हम फीचर्स इनके देखें तो आपको यहाँ पर काफ़ी मल्टी प्रोडक्ट वगैरह के से रिलेटेड चीज़ें मिल जाएंगी जो हेल्प करेंगी आपको यहाँ पर SEO करने के लिए। Then आपको यहाँ पर SEO academies भी मिल जाएगा। स्टार्टिंग अगर आप बिगिनर्स हैं ट्रेनिंग मिल जाएगी आपको, बेसिक यहाँ पर मिल जाएगा, अल्टीमेट SEO guides आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। Then अगर हम बाय SEO Yoast की बात करें तो आपको 99 USD dollar में आपको यहाँ पर प्रीमियम प्लगइन मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पर और भी सारी चीज़ें यहाँ पर मिलती हैं आपको, फ्री प्लगइन्स भी मिल जाती है जहाँ पर आप एक या दो कीवर्ड ही यहाँ पर आप ऑप्टिमाइज कर सकते हैं।
99 USD dollar में आपको यहाँ पर मिल जाता है Yoast plugin. Be first to get new features and tool before everyone else, optimize your site for the right keyword for users. So ये चीजें यहाँ पर मिलती हैं। Then आपको प्लगइन्स यहाँ पर मिल जाते हैं। ये जो $229 में यहाँ पर आपको मिल रही है, इसमें योस्ट प्लगइन के तो सारे ऑप्शंस मिलते ही मिलते हैं। साथ साथ में आपको यहाँ पर अगर आप जाएंगे तो आपको अलग जो 5 पावरफुल प्लगइन्स हैं योस्ट द्वारा वो मिल जाएगी। SEO की फुल ट्रेनिंग कोर्सेज आपको मिल जाएगा, 24/7 का सपोर्ट यहाँ पर मिलता है। और साथ साथ में आप यहाँ पर जितनी भी इनकी फीचर्स है वो सब आप यहाँ पर अनलॉक कर सकते हैं। और ये मुझे लगता है कि जो योस्ट SEO है ना, ये आपको वीडियो से रिलेटेड, ई कॉमर्स के लिए, आपकी ब्लॉगिंग वेबसाइट्स के लिए, आपकी जिस भी तरह की वेबसाइट रहेगी उसके हिसाब से आप यहाँ पर इसको यूज कर सकते हैं। देखो जैसे आपको कंटेंट मार्केटिंग से रिलेटेड, टेक्निकल SEO, आपको रिच स्पिनिट बनाने के लिए भी हेल्प करेगा। काफी सारी चीजें आपको यहाँ पर मिल जाती हैं जो योस्ट SEO आपको यहाँ पर $99 और $229 में प्रोवाइड करता है। आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली वहां से जाकर भी परचेज कर सकते हैं। Then उससे हम लोग पहले कर लेते हैं कि पहले हम लोग प्लगइन ऐड कर लेते हैं योस्ट SEO की जो मैंने बैकएंड में रखी हुई है। फिर हम लोग बाद में यहाँ पर सर्च करेंगे अपने कैसे आप यहाँ पर कीवर्ड सर्च कर सकते हैं फ्री कीवर्ड टूल्स के थ्रू, जो गूगल एड्स का यहाँ पर टूल है। Then मैं ऐड न्यू में प्लगइन कर लेता हूँ, then upload plugin. अगर देखो आप फ्री में फ्री योस्ट SEO use करना चाह रहे हैं तो योस्ट अगर आप डालेंगे तो यहाँ पर आपको प्लगइन मिल जाएगी। तो ये प्लगइन आपको यहाँ पर मिल गई है। मैं चाहूँ तो इसको इंस्टॉल भी कर सकता हूँ। Then install करने के बाद आपको एक्टिवेट पर क्लिक करना पड़ेगा। Then activate. तो आपको एक्टिवेट करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है स्टार्ट फर्स्ट टाइम कॉन्फ़िगरेशन।
अगर आप चाहें तो अपना डेटा भी यहाँ पर ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। ये डेटा ऑप्टिमाइज तब सही रहेगा जब आप थोड़ा यहाँ पर कीवर्ड वगैरह रिसर्च करके ऑप्टिमाइज कर दें। Then आप यहाँ पर फिर सारी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। Does your site represent organisation और अ पर्सन? अगर आप एक ऑर्गेनाइजेशन है, real estate की कंपनी, तो ऑर्गेनाइजेशन ही रहेगी। अगर आप एक इंडिविजुअल हैं तो आप यहाँ पर पर्सन चूज कर लें। इसको ऐसे ले सकते हैं, अगर आपका रेरा रजिस्ट्रेशन, क्योंकि मैंने थोड़ा पढ़ा है यहाँ पर SEO करने से पहले, तो अगर आप सपोज एक कंपनी रेरा रजिस्ट्रेशन लेते हैं जो फर्म के नाम से यहाँ पर रजिस्टर होती है, तो आप ऑर्गेनाइजेशन पर जाएं। पर्सन रेरा रजिस्ट्रेशन है, I think वो 25 या 30,000 प्लस GST कुछ पड़ता है, तो आप पर्सन पर जाए, जो यहाँ पर आपकी वन पर्सन कंपनी है, तो आप पर्सन पे जा सकते हैं। अदरवाइज इससे कोई इतना फर्क पड़ता नहीं है। अगर आपका बाद में प्लान है कि आप सिंगल वेंडर से जाके मल्टीपल वेंडर या फिर एक बड़ी कंपनी बनाना चाह रहे हैं, तो आप ऑर्गेनाइजेशन भी कर सकते हैं। बाकी आप यहाँ पर अपने हिसाब से चूज कर लें। Then organisation में आपके ऑर्गेनाइजेशन का नाम और आपका यहाँ पर लोगो आ जाएगा। लोगो आने के बाद यहाँ पर मैं इसको सेव एंड कंटिन्यू कर देता हूँ, क्योंकि देखो मेरे पास लोगो, इसको लोगो एज अ लोगो ले लेता हूँ, जस्ट एन एग्जाम्पल। तो मैंने इसको एज अ लोगो ले लिया, सेव एंड कंटिन्यू। Then आपकी सोशल प्रोफाइल, जितनी भी यहाँ पर सोशल प्रोफाइल्स आप यहाँ पर डाल सकते हैं, लाइक फेसबुक का जो भी आपका पेज है, ट्विटर का कोई पेज है, then आप ऐड कर सकते हैं अदर सोशल प्रोफाइल में। और यहाँ पर सारी प्रोफाइल्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी। डिलीट करने के लिए डिलीट कर सकते हैं। बाकी ये दो प्रोफाइल सोशल प्रोफाइल्स के लिए जो लिंक आ रहे हैं वो बाय डिफॉल्ट आ रहे हैं। Then personal preference, Yoast SEO uses tracking. We need your help to improve Yoast SEO. Can we collect anonymous information about your websites and how you use it? No, I don't track my site data. Yes, अगर आप ट्रैक कराते हैं तो वो आपको यहाँ पर पर्सनल प्रेफरेंस देंगे, पर्सनल टिप्स दे देंगे यहाँ पर। Then आप यहाँ पर अपना जो न्यूज़लेटर है, जो जहाँ पर आप चाह रहे हैं कि आपको ईमेल एड्रेस मिले, वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। उसी ईमेल एड्रेस पर ये नोटिफिकेशन दे देंगे। Then आप रजिस्टर now पे क्लिक कर सकते हैं, तो आपका ये पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो आप चाहें तो कर सकते हैं और विजिट your SEO dashboard. तो ये आपका SEO dashboard आ गया। फर्स्ट टाइम कॉन्फ़िगरेशन आपका हो गया। मैं डैशबोर्ड पर जितने भी ऑप्शंस हैं मैं आपको यहाँ पर पता तो चलता हूँ।
आप चाहें तो नोटिफिकेशन यहाँ पर बंद भी कर सकते हैं। Then आपको फीचर्स ऑन ऑफ करने हैं। SEO analyst yes, ये प्रीमियम है तो इसको आप नहीं यहाँ पर ऑन ऑफ कर सकते हैं। Then XML site map, बाकी जो इन्फॉर्मेशन है उसको आप यहाँ से ऐसे ही रहने दें। Then web master tool, ये हम लोग बाद में बात करेंगे। इसके लिए हमको पहले यहाँ पर अकाउंट बनाना पड़ेगा Google Search Console पर। Then is fine. Then integration पर अगर हम बात करें तो आपको किसी भी तरह की इंटीग्रेशन चाहिए, ये भी आपको हेल्प करेगा जब आपका प्रीमियम अकाउंट हो। Then search console, तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है। ये आपके जो टाइटल सेपरेटर है, जो आपका टाइटल रहता है ना, तो उसके लिए सेपरेटर ढूंढता है। जैसे मैं Digital Marketing एजेंसी यहाँ पर सर्च करूँ तो ये देखिए, ये जो बीच में आ रहा है ना, ये जो एरिया है ये सेपरेटर है। तो आप यहाँ पर इसको चूज कर लें या जो भी आप चाह रहे हैं, ज़्यादातर यही अच्छा रहता है तो आप इसको ये चूज कर लें। Then आपकी नॉर्मल इंफॉर्मेशन वही, आप यहाँ पर सेव चेंजेस को क्लिक। Then content का टाइप ये एज is it रहने दें। तो ये एक्चुअली कंटेंट टाइप ये तब लेता है कि आपने जो भी कंटेंट डाला है और सपोज आप उसका SEO नहीं कर रहे हो तो टाइटल ट्रैक या उसका मेटा डिस्क्रिप्शन अपने हिसाब से वो कैसे यहाँ पर रख सकें। चलो एक बार मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। देखो SEO title tag क्या है ना, जैसे आ रहा है टाइटल पेज सेपरेटर में साइट टाइटल, तो क्या रहेगा, जैसे आपका टाइटल हो गया get 2 BHK flat in 3 CR, या फिर normal is it good to buy house in Bangalore. So आपका टाइटल क्या हुआ, buy is it good to buy a house in Bangalore. Then आपका अगर बीच में सेपरेटर जो भी हमने अभी चूज किया है वो आप लगा देंगे। Then page, जो आपका पेज का नॉर्मल वो है like site title, then is it good to buy an house separator my जो XYZ builder. तो इस तरह से आपका यहाँ पर ये काम करेगा अगर आपने अपने आप डिफॉल्ट कुछ नहीं डाला है तो, ठीक है। Then media, आप ये सब नॉर्मल, ये नॉर्मल ऑप्शन है। Then social पर अगर आए तो बाकी ये आपका normal again social media profiles वगैरह के लिए ये आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिल जाती है। टूल्स, आपको ये टूल्स का मिल जाएगा। मैं एक अगली वीडियो बना रहा हूँ जहाँ पर आपको हेल्प मिल जाएगी कि which Yoast like which plugin for the SEO is good, like Rank Math हमारी प्लगइन होती है SEO के लिए, all in one SEO plugin होती है, योस्ट SEO होती है। तो इन तीनों की जो फुल ट्यूटोरियल है वो आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगे। हमारी वेबसाइट भी है ydigitalmarketing.in पर भी आपको मिल जाएंगे, हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगा, SEO playlist में, तो आप वो जाकर चेक कर सकते हैं। बट मैं एक अगली वीडियो बनाने की सोच रहा हूँ जहां पर मैं तीनों जो प्लगइन्स हैं उनके थ्रू आपको यहाँ पर किसी भी एक परमानेंट जो वेबसाइट है उसके लिए आपको SEO करके दिखाऊं और बताऊं उनके पैकेजेस कितने अलग हैं और किस तरह से वो यहाँ पर लाइक ऑप्शंस क्या क्या मिल जाते हैं और कितने प्राइसेस में मिल जाते हैं। तो इस बात पर एक लाइक तो बनता है। और हमारी बाकी सब वीडियोस आप SEO से रिलेटेड जितना भी ट्यूटोरियल है मैं आपको लिंक यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। Then बाकी सारे आपको प्रीमियम ऑप्शन है, तो इसके लिए आपको थीम लेना पड़ेगा। तो देखो जैसे मैंने आपको बताया था पहले कि आपको यहाँ पर देखो एक्सटेंशन मिल जाती है लोकल बिजनेस के लिए, वीडियोस के लिए और गूगल न्यूज़ के लिए। अगर आप एक लोकल लाइक रेस्टोरेंट चला रहे हैं, कोई लोकल मार्केट में आपकी सपोज करो बाइक की शॉप है या पार्टिकल्स की शॉप है, कोई प्रोडक्ट है आपका, आप कोई लाइक टेबल या फिर नॉर्मली आप लाइक होम अप्लायंसेज में आप डील करते हैं, तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर एक्सटेंशन मिल जाएगा। अगर आप वीडियोस बनाते हैं, गेमिंग वीडियोस बनाते हैं या मेरी तरह आप ट्यूटोरियल वीडियोस बनाते हैं और आप वेबसाइट पर भी उनको क्लिक करते हैं और चाहते हैं कि वेबसाइट पर भी ट्रैफिक आए, जैसे हमारी ydigitalmarketing.in पर मैं यूज़ करता हूँ इस प्लगइन को। और अगर आप एक न्यूज़ वेबसाइट बना रहे हैं जहाँ पर आप आराम से चाह रहे हैं कि ऑप्टिमाइज करें Google news, immediately ping Googles on the publication of a new post और XML news site maps आपको ऑप्शन मिले, तो ये सब चीज़ें आपको हेल्प करती हैं। और ये सब अलग अलग प्राइसेस में आ जाती है। जैसे मैंने बाई योस्ट में क्या देखो ये 79 USD में पड़ता है, वीडियो वाला आपका यहाँ पर सेम और लोकल SEO भी सेम ही पड़ जाते हैं, लेकिन जो चीज़ें रहती हैं वो काम करने के लिए अलग अलग ऑप्शन मिल जाते हैं। प्राइस सबके सेम है, $79 ही है। सो आप एक बार विजिट करके जरूर देख लें इनको। सो देखो योस्ट SEO extension और प्रीमियम में आपको क्या फ़र्क मिल जाता है। Redirect manager, synonyms and related key phrases, social previews, premium support, ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। अगर अब मैं बात करूँ, मैं अब अपना जो मेरे पास है इसका प्रीमियम मैं उसको एक बार यहाँ पर अपलोड कर लेता हूँ। और मैं ये गिव अवे भी करने वाला हूँ। अगर आप, मैं गिव अवे के लिए सोच रहा हूँ, मैं आपको 2 या 3 क्वेश्चंस पूछूंगा, तो जो भी सही आंसर यहाँ पर दे पाएगा तो मैं उसको ये जो हमारी प्रीमियम प्लगइन है योस्ट SEO की, मैं 5 यूजर्स को फ्री ऑफ कॉस्ट में दूंगा। और वो पांचों क्वेश्चन आपको हमारी कम्युनिटी टैब में मिल जाएंगे।
Then activate plugin. पर योस्ट में आपको दोबारा चल लेते हैं, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें आपको यहाँ पर सेम मिल रही है, ठीक। तो अभी अगर आप देखेंगे तो मैं एक पेज खोल के ले लेता हूँ। Then you can see आपको यहाँ पर इस तरह के ऑप्शंस मिल जाते हैं, ठीक है। तो कीवर्ड रिसर्च करने से पहले मैं इसको Google Search Console पर लिस्ट कर लेता हूँ। तो आप Google Search Console की वेबसाइट पर आ जाएं, then start now. तो Google Search Console आपको हेल्प करता है आपकी वेबसाइट को गूगल पर लिस्ट कराने के लिए। Google Search Console को गूगल वेब मास्टर टूल भी कहते हैं। मैंने इसकी एक इंडिविजुअल वीडियो बनाई हुई है जो आपको हमारे प्लेलिस्ट वाले ऑप्शंस में मिल जाएगा। Google Search Console का पूरा ट्यूटोरियल मैंने यहाँ पर एक एक पॉइंट समझाया है, वो सब चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएगी और बेसिक इस वीडियो में ही मिल जाएगा। आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं डीप नॉलेज के लिए, और यहाँ पर ये देख सकते हैं काम चलाओ के लिए। लेकिन मेरा मानना यही है कि आप एक बार थोड़ा सा सर्च कंसोल का एक पूरा टॉपिक देख लें तो आपको वो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। Then आपको यहाँ पर ये पेज डालना है कॉपी करके। तो दो तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, देखते हैं कौन सा अच्छा रहेगा। तो आपको कुछ DNS के थ्रू रहता है और कुछ यहाँ पर नॉर्मल वेरिफिकेशन। तो आपको अपना URL डालने के बाद कुछ इस तरह की आपको फाइल मिलेगी। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे जैसे HTML, HTML tag, Google Analytics, Google Tag Manager और डोमेन नेम प्रोवाइडर। तो HTML tag के थ्रू हम लोग कर लेंगे इसको। मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और फिर से हमको जाना पड़ेगा प्लगइन्स के सेक्शन में। ऐड प्लगइन में हमको एक इंसर्ट हेडर एंड फुटर करके आपको प्लगइन मिल जाएगी।
ठीक है, ये insert header and footer plugins आपको हर जगह काम करती है आपके किसी भी तरह के कोड को यहाँ पर पुट करने के लिए। आप Google Analytics का भी कोड यहाँ पर डाल सकते हैं, सर्च कंसोल का भी, टैग मैनेजर का भी, गूगल एड्स के लिए भी, किसी भी तरह के कोड यहाँ पर आप डाल सकते हैं। Then code split header and footer, फिर हेडर में आके आपको ये कोड जो हमने यहाँ से कॉपी किया था ना, ये कॉपी करने के बाद हमको यहाँ डाल के ये सेव चेंजेस करने, then वापस जाके हमको वेरीफाई पर क्लिक करना है, then go to the property. तो आपका यहाँ पर जो सर्च कंसोल है वो भी सेटअप हो गया है। Then search console setup करने के बाद आपको यहाँ पर साइट मैप्स वगैरह ऐड करने पड़ेंगे। मैं उससे पहले यहाँ पर छोटा सा एक आपको नॉर्मल सारे तो जितने भी ऑप्शंस हैं उनका इंट्रोडक्शन करा देता हूँ, लेकिन फुल वीडियो अगर आपको देखना है मैं अभी भी रिकमेंड करूंगा हमारी प्लेलिस्ट को। ओवरव्यू में आपकी जितनी भी यहाँ पर डिटेल्स रहेगी परफॉर्मेंस की वो मिल जाएगी। परफॉर्मेंस में ओवरव्यू के जैसे ही रहेगा, आप यहाँ पर एक पर्टिकुलर डेट रेंज पर और based on the web, image, video और किसी भी डेटा का like last weekly data का या उससे पहले मंथ का यहाँ पर आप डेटा को कंपेयर भी कर सकते हैं। यूआरएल इंस्पेक्शन आपको हेल्प करता है आपकी वेबसाइट को लाइक क्रॉल कराने के लिए। आप जिसी भी क्रॉल लाइक जो भी यूआरएल यहाँ पर आप डालेंगे उसको आप गूगल को इंटरेक्शन या रिक्वेस्ट कर रहे होंगे कि आप प्लीज़ हमारी वेबसाइट पर आइए, इस पेज को क्रॉल कीजिए। क्रॉल मतलब अपने डाटाबेस में ये पेज सेव कीजिए। Then आप पेजेस में अगर आप आएंगे तो आपको यहाँ पर पेजेस के एक्सपीरियंस वगैरह मिल जाएंगे देखने के लिए कि किस तरह से रिलोड हो रहा है और क्या चीज़ें यहाँ पर मिस हो रही है या क्या चीज़ें यहाँ पर ओवरलोड कर रही हैं। Then अगर आप साइट मैप पे आएंगे तो साइट मैप आपको हेल्प करता है कि कितने सारे पेजेस हैं, उनकी क्या नेविगेशंस है और कौन कौन से पेजेस किस किस साइट मैप के अंदर आते हैं। जैसे आप किसी भी गली में रहते हो, ठीक है, सपोज करो आप बैंगलोर में रहते हो, बैंगलोर में आप जयनगर में रह रहे हैं, जयनगर के अंदर कितने ब्लॉक्स हैं, तो अगर सपोज करो जयनगर या बैंगलोर करके साइट मैप है तो then उसके अंदर जयनगर आ गया, जयनगर के अंदर आपका ब्लॉक आ गया, ब्लॉक के अंदर आपका क्रॉस आया, then cross के अंदर आपका होम आया। इसी तरह से साइट मैप रहता है। कैटेगरीज यहाँ पर रहती है कि आपका होम क्या है, होम के अंदर कौन कौन से पेजेस हैं, या आपके ब्लॉक्स का एक नॉर्मल जो भी एक साइट मैप डाला हमने डाला उसको यहाँ पर पेस्ट किया उसका साइट मैप, then blocks के अंदर जितने भी नए या पुराने ब्लॉक्स रहेंगे उन सबका एक यहाँ पर डेटा बन जाएगा जो गूगल को हेल्प करता है रैंक करने के लिए। Then removals, कुछ आपने रिमूव किया हो, पेज एक्सपीरियंस, then आपकी स्पीड वगैरह के लिए तो वेब बिटल्स ये ज़्यादा हेल्पफुल है आपकी मोबाइल में, आपका मोबाइल में लाइक वेबसाइट कितनी देर में ओपन हो रही है या क्या क्या इशू है, डेस्कटॉप में भी सेम है। बाकी ज़्यादा इतना कुछ लिंक्स में अगर आप देखेंगे तो कितने सब चीज़ें यहाँ पर लिंक हैं, बैकलिंक वगैरह।
और इंटरनल लिंक्स वगैरह सब चीज़ें यहाँ पर आ जाती हैं। सेटिंग्स में आपके नॉर्मल लाइक किस तरह का है, कितनी बार बोट हुआ है, ये सब चीज़ें तो पूरा समझने के लिए, क्योंकि देखो Google Search Console सिर्फ इतना नहीं है, मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ। मैंने आई ऑप्शन ऊपर ऑप्शन दे दिया, देखो आपको एक लिंक आ रहा होगा ऊपर Google Search Console के लिए, तो आप वहां पर जाकर सीख सकते हैं अच्छे से Google Search Console कि कैसे Google Search Console यहाँ पर काम करता है। Then अगर बात करें Google Analytics, ये भी इसको लिंक कर लेते हैं, आपको Google Analytics डालना है, then open कर देना। तो ये दो टूल काफ़ी यहाँ पर हेल्प करेंगे आपकी वेबसाइट को यहाँ पर समझने के लिए कि कहाँ से क्या यूज़र आ रहा है, किस तरह का यहाँ पर यूज़र बिहेवियर है। Then start measuring, आप अपने अकाउंट का नाम डाल दें, और Google Analytics का भी हमारे पास ट्यूटोरियल है पूरा, तो आप उसको भी जाकर देखें। सो देखो मैं आपको बताता हूँ कि आप जब भी ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप एक एक्सपर्ट नहीं हैं, आप नॉर्मली अपनी वेबसाइट का SEO कर रहे हैं, तो ये ट्यूटोरियल काफ़ी अच्छा है। लेकिन अगर आपको अच्छे से रिजल्ट चाहिए तो आप पहले हमारे SEO के सारे पूरे कोर्स, पूरे प्लेलिस्ट को देखो, फिर उसके लिए करो, तो आपको पक्का यहाँ पर जरूर आपको यहाँ पर रिजल्ट मिल जाएगा। Then आप यहाँ पर अपने ऑर्गेनाइजेशन का नाम डाल दें, then XYZ, then next, Z India, CINR, मैं वो शॉर्ट में डाल रहा था। आपकी like industry type, state, then business size, कितने एम्प्लॉय हैं आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। Then what you want from the Google Analytics, आप ये चूज करें ना करें तब भी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलते हैं। Then click on the create, फिर यहाँ पर जरूर आप इंडिया जरूर करें। This is the back and ये सब चीजें हैं, ठीक है। वेबसाइट का URL डाल दें।
देखो मेरा वेबसाइट का तो अलग है, लेकिन अभी आपको मालूम है ना XYZ builder के नाम से मैंने डाला हुआ है। ये आपको HTTPS हटाना है, then create stream, ये आपका कुछ इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा। Then आप टैग यहाँ पर दे सकते हैं चाहे तो। तो आपको डाटा हटाने के लिए यहाँ पर 48 आवर्स मिनिमम लगेंगे। सो आप जब भी अकाउंट बनाने के बाद आपको मेजरमेंट में आके यहाँ पर आपको एक कोड मिल जाएगा, जो कोड आपको अगेन ये वेबसाइट पर जाकर कोड स्पिनिट के हेडर एंड फुटर पे जाकर आपको वो पेस्ट करना है। यहाँ पर प्रॉपर्टी की सेटिंग्स मिल जाएंगी इसमें। Then access, अगर आप then आपको डेटा स्ट्रीम्स, आप यहाँ पर आके नॉर्मली इसको कॉपी कर लें, टैग इंस्ट्रक्शन, ठीक है, then install manually, इसको कॉपी कर लेंगे एक बार। Then आपको हेडर एंड फुटर में जाना है, पेस्ट करके सेव चेंजेस, ठीक है, then come to the home.
होम में आपको यहाँ पर लाइव डेटा और डेट, एक पर्टिकुलर डेट रेंज पर भी आपको डेटा मिल जाएगा। ठीक है, तो जैसे अगर मैं जहाँ से भी यूजर्स आएगा, जहाँ का भी यूजर्स होगा, वो सब यहाँ पर आपको दिखाएगा। पूरे यूजर्स का बिहेवियर, यूजर किस कीवर्ड से आया, वो सब चीज़ें मिलती हैं। Then engagement वगैरह के ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाते हैं। तो आप यहाँ से पूरा इसको मॉनिटर कर सकते हैं कि किस तरह का यहाँ पर आपको ट्रैफिक आ रहा है। तो मैं एक बार फिर से रिकमेंड करता हूँ आपको, हमारा जो पूरा Google Analytics का जो एक पर्टिकुलर डेडिकेटेड ट्यूटोरियल है वो आप जरूर देख लें। यहाँ पर आपको बहुत यहाँ पे हेल्प करेगा। मैं आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। देखो सब सोचते हैं कि टाइम लगता है, हम टाइम वेस्ट क्यों करें, बट ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा यहाँ पर आपकी वेबसाइट को रैंक कराने के लिए। आप किसी भी एजेंसी को सेम क्या है ना, इसी चीज़ के लिए आप पैसे दे रहे होंगे जो आपको 20-25,000 रुपीज़ चार्ज करेगा, तो आप क्यों ना हमारे ट्यूटोरियल्स देखिए वही सेम काम आप कर सके। वहाँ पर हमारे पूरे SEO की जो प्लगइन है, SEO की जो प्लेलिस्ट है पूरी, वहाँ पर आपको पूरे अच्छे से समझाया गया है कि किस तरह से SEO work करता है, किस तरह से Google Search Console work करता है, किस तरह से Google Analytics work करता है, कैसे आपको कीवर्ड सर्च करने हैं, किस तरह से आपको कीवर्ड ऑप्टिमाइज करने हैं। अलग अलग प्लगइन्स के हिसाब से भी हमने यहाँ पर ट्यूटोरियल बनाए हुए हैं। अगर आपको योस्ट SEO नहीं पसंद आ रहा है, किसी भी तरह से लाइक थोड़ा महंगा लग रहा है, कॉस्टली है, या आपकी लाइक वेबसाइट्स आपको लग रहा है कि लाइक वर्ड ऑफ माउथ से आपने सुना है कि भाई योस्ट SEO नहीं रैंक मैथ अच्छा है, तो हमने रैंक मैथ के लिए भी बनाया हुआ है। आपको कहीं से भी आपको लगता है कि ऑल इन वन SEO अच्छा है, तो हमने ऑल इन वन SEO के लिए भी बनाए हुए हैं। तो जितने भी आपको चीजें अच्छी लगती है वो सब चीजें यहाँ पे बनाए हुए हैं हमने। इवन थर्ड पार्टी टूल जैसे AHREFS के लिए भी हमने एक पर्टिकुलर डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है। इवन लोकल बिजनेस से रिलेटेड आप कैसे अपने जो अगर आप लोकल बिजनेस कर रहे हैं, जैसे बैंगलोर में ही आप सिर्फ अपना बिजनेस चला रहे हैं real estate का या किसी भी तरह का लोकल बिजनेस को आप कैसे हाई स्केल कर सकते हैं, उस तक के हमने वीडियो यहाँ पर डेडिकेटेड वीडियो बनाए हुए हैं हमारी SEO plugin में। तो मैं आपको जरूर रिकमेंड करूंगा कि आप वो एक बार जरूर यहाँ पर देख लें। तो अभी चलते हैं अपने होम पेज पर। तो जिस तरह से ये पेजेस हो गया, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं ना, इसको यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं, होम then आपकी प्रॉपर्टीज। तो अगर आप होम पेज हैं जो जहां पर आपकी सारी प्रॉपर्टीज लिस्टेड है, जैसे आपकी 2 BHK भी लिस्टेड है, 3 BHK भी लिस्टेड है, विला भी लिस्टेड है और अपकमिंग प्रॉपर्टीज भी लिस्टेड है। आपने अपना अबाउट अस भी यहाँ पर दिया हुआ है, इवन आपने यहाँ पर एम्यूनिटीज, जो कॉमन एम्यूनिटीज हैं सारे यहाँ पर, अगर आप 2 BHK ले रहे हैं, 3 BHK ले रहे हैं या विला ले रहे हैं, वो आपने यहाँ पर ऐड किए हुए हैं। आपने यहाँ पर इंफॉर्मेशन पूरी ऐड की हुई है कि आप एक वन ऑफ the best या फिर आप एक one of the best channel partner है with a good A grade builders, जैसे प्रेस्टीज, शोभा या जितने भी यहाँ पर बिल्डर्स हैं उनके साथ आप काम कर रहे हैं। तो आप क्या करेंगे, होम पेज पर आपको जो डायरेक्ट अप्रोच वाले कीवर्ड हैं वो डालने पड़ेंगे, जैसे 2 BHK flat in Bangalore, real estate agents in Bangalore, इस तरह के आपको कीवर्ड यूज करने पड़ेंगे। Then properties में आप 2 BHK flats है ना सपोज आपके, तो आप यहाँ पर जो 2 BHK से रिलेटेड फ्लैट्स के रिलेटेड जो आपको यहाँ पर कीवर्ड मिलते हैं वो ही आप यहाँ पर डालेंगे। Then dream floor है, ठीक है, ड्रीम फ्लोर में भी आपके पास एक 2 BHK है, तो अगर आपने सपोज यहाँ पे 2 BHK से रिलेटेड यहाँ पर जो कीवर्ड डाले हैं उससे ही मिलते जुलते 2 BHK से रिलेटेड आपके पास जितनी भी 2 BHK वाली प्रॉपर्टीज हैं उनमें आप 2 BHK से रिलेटेड ही कीवर्ड डालेंगे। 3 BHK वाले में आप 3 BHK से ही रिलेटेड कीवर्ड डालेंगे। बिलास वाले में आप बिलास से रिलेटेड ही जो यहाँ पर आपको कीवर्ड्स मिलते हैं वो यहाँ पर आप डालेंगे। सपोज कोई भी आपकी जो बिल्डिंग है या टावर है जिसमें 2 एंड 3 BHK दोनों हैं, then उस केस में आप ये करेंगे, आप देखेंगे कि किस तरह का यहाँ पर कीवर्ड रिसर्च आ रहा है। 3 and 2 BHK flats in Bangalore या 2 and 3 BHK in Bangalore. अगर आपको लगता है कि एक पर्टिकुलर का जहाँ पर आपको सपोज लग रहा है कि यहाँ पर 3 BHK की डिमांड ज़्यादा है और दोनों तरह की यूनिट के यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिले हुए हैं, तो आप 3 BHK वाले भी कर लो और 2 BHK वाले भी कर लो, ठीक है। तो चलो इसके होम पेज पर चलते हैं। Then edit page, edit page आने के बाद आपको ये यहाँ पर मिल जाएगा फोकस कीवर्ड्स। फोकस कीवर्ड ये है कि क्या आपका एक परमानेंट कीवर्ड होना चाहिए जिसको आप मेन कीवर्ड मान रहे हैं 5 में से, जैसे 2 BHK flats in Bangalore, 2 BHK flat with bathroom in Bangalore और 2 BHK kitchen and hall, whatever is it. तो अभी हम लोग यहाँ पर कीवर्ड रिसर्च में आ जाते हैं। हम लोग real estate से रिलेटेड करते हैं, agent in Bangalore, okay, ये स्टेट एजेंट इन बैंगलोर। तो मैं आपको इसमें सिखाऊंगा कि किस तरह से कीवर्ड चूज करते हैं, ठीक है, क्योंकि ये तो मेरा एक एग्जाम्पल वेबसाइट है ना, तो मैं सारे 5 या 6 कीवर्ड नहीं यहाँ पर सर्च करके या पूरा एक जितना भी डेटा है उसको यहाँ पर सर्च करके नहीं आपको दिखाने वाला हूँ। मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू आपको बता दूंगा। तो आप जब ये सर्च कर लेंगे then आपको यहाँ पर कॉलम्स का ऑप्शन मिलेगा, then modify columns, तो आप 3 मंथ चेंजेस और ये रहने दें, ऑर्गेनिक इंप्रेशंस आप जरूर चूज करें और क्योंकि देखो हम लोग ये एडवर्टीजमेंट के लिए नहीं बना रहे हैं, तो टॉप बिड और लो बिड इसको रहने दो, क्योंकि हमको ऐड नहीं चलाना है। Then आपको ये ऑप्शन, ये देखो, तो ये आपका मंथली एवरेज सर्चेज है 1300। Real estate agents Bangalore 1300 लोग सर्च करते हैं, ठीक है। Real estate broker in Bangalore ये 480 लोग को करते हैं। अगर हम सपोज यहाँ पर क्लिक करते हैं तो ये माइनस आ जाएगा, लाइक मिनिमम। इसको अप करेंगे तो ये जो 3 या 4 कीवर्ड आ रहे हैं ये ज़्यादा बेस्ट हैं इन सबसे रिलेटेड। तो मैंने real estate agents Bangalore लिया, इसको मेन मैंने कीवर्ड यहाँ पर बनाया, ठीक है। Then यहाँ पर टाइटल आपका वही आ रहा है, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पर जो मेन मैंने कीवर्ड लिया था वो उसी को मैं यहाँ पर टाइटल भी बना देता हूँ। इसलिए जरूर याद रखो कि आपका पहला जो वो है होना चाहिए। Then मैं सेपरेटर ले लेता हूँ। मैं चाहूँ तो दूसरा जो मेरा टैगलाइन है, टाइटल है, वो मैं सेम real estate से रिलेटेड रख सकता हूँ, बट मैं एक नया लाइक मार्केट में नया बिल्डर हूँ तो या चैनल पार्टनर हूँ, तो मैं अपना XYZ BUILDE builder ये मैं डाल दूंगा, ठीक है। और मैं इसको यहाँ पर बिल्डर XYZ property advice, ठीक है। मैं इसको मेटा डिस्क्रिप्शन में हमने जो मेन ये डाला है ना, ये कहीं ना कहीं ऐड होना चाहिए। तो अब आप क्या करेंगे, आप थोड़ा अपना इंट्रोडक्शन दे दें। We XYZ builder is real estate agents in Bangalore. अगर आप खुद के ही बिल्डर हैं तो वो आप डाल सकते हैं, अदरवाइज जैसे अगर आप खुद के हैं तो we sell 2 BHK, 3 BHK और विला इन जहाँ आपकी प्रॉपर्टी हो, नॉन अगर सब जगह है तो इन बैंगलोर। We offer, आप कुछ भी यहाँ पर दे दे, we offer environment grow ले, जो भी आपको यहाँ पर अच्छा लग रहा है, क्योंकि ये ही चीजें आपकी सबसे यहाँ पर दिखती हैं पेज पर। तो ये होता है टाइटल जो आप डाल रहे हैं वो यहाँ पर मिलेगा आपको ऐसे, ठीक है। इसको चाहे तो आप Best way to live your life. ऐसा मत लिख देना live life like king size. <laughs> Okay, जो भी लिखना है आपको सही से लिखना है। Then मैं अगर अगला कीवर्ड लूँ real estate broker in Bangalore, ये मुझे अगर लग रहा है तो सेकंड कीवर्ड लेके ये पेस्ट कर देता हूँ। Then आप देखेंगे तो इस तरह से आ रहा है, रेड आ रहा है, लाइक ये सही नहीं है। तो आप इससे रिलेटेड कुछ सिनोनिम्स ढूंढेंगे, तो आप नॉर्मल real estate agent भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। ठीक है, 2 या 3 ही यहाँ पर चीजें होनी चाहिए या नॉर्मल real estate. Then जितने भी आपको कीवर्ड लगते हैं 5, वो आप यहाँ पर ऐड कर दें। Then data को अपडेट कर। तो डेटा अपडेट करने के बाद आपको डायरेक्ट होम पेज पर जाना है या उस पेज पर जाना है जिसका आपने यहाँ पर SEO किया है। इसको कॉपी करें, यहाँ पर आए, then inspect में जाना है और URL यहाँ पर देना। और जब आप अपना 1 या 2 पेज का यहाँ पर SEO कर लें, आप अपनी जो मेन्यूज हैं आपकी वेबसाइट की वो आप सेटल कर लें, जितने भी आपके ब्लॉग्स वगैरह के पेजेस हैं या फिर आपके कॉन्टैक्ट्स के पेजेस हैं, प्रॉपर्टीज के पेजेस हैं, वो सब वेबसाइट पर मैनेज करने के बाद, लाइक मेन्यूज बनाने के बाद, अगर आपके पास ब्लॉग्स की मेन्यू है वो भी ठीक है, प्रॉपर्टी रेंट से रिलेटेड या किसी भी तरह के मेन्यू है वो सब बनाने के बाद आपको योस्ट SEO के प्लगइन पर जाना है। पूरी वर्डप्रेस वेबसाइट बनाने के बाद आपको योस्ट इंस्टॉल करने के बाद एक पेज का अगर आप चाहें तो जैसे अभी हमने किया है ऑप्टिमाइजेशन ऐसे कर सकते हैं। फिर आप योस्ट SEO पर आए, then आपको सर्च अपीयरेंस पर आना है। तो एक बार आप यहाँ पर डेटा जरूर चेक कर लें, ठीक है, ये सब चीजें सही है कि नहीं है। Then integration या जर्नल में भी आप चेक कर लेंगे एक पेज का SEO करने के बाद।
ठीक है। Then integration और वेब मास्टर टूल में अब आप आ जाएं और गूगल सर्च वेरिफिकेशन या फिर जो भी आपको यहाँ पर वेरिफिकेशन करना है चूज करके HTML tag आपने लिया हुआ है, then ये फिर से कॉपी करना है, वेरीफाई कर देना है क्योंकि आपने पहले से ही डाला हुआ है, ठीक है। ये लेने के बाद ये आप इसको यहाँ पेस्ट कर देंगे जो आपको डेटा आ रहा था, then save, ठीक है, तो वेरीफाई हो जाएगा। Then आपको इंटीग्रेशन पर आना है, फीचर्स पे आपको यहाँ पर XML site maps का ऑप्शन मिलेगा, then सी और सी the site maps. तो ये साइट मैप्स आप तभी पेस्ट करें जब आपका सारा मेन्यू, सारा ब्लॉग, सारा कंटेंट रेडी हो जाए और वेबसाइट पर अपलोड हो जाए और आप एक बार मिनिमम यहाँ पर क्रॉल करा चुके हों। Then आपको साइट मैप पे आना है और इसको यहाँ पर पेस्ट करके सबमिट करना। सिर्फ इतना ही आपको यहाँ पर ऑप्शन में लेना है। और जिस जिस पेज के लिए आप चाह रहे हैं कि आपकी वेबसाइट SEO पर आए, सर्च कंसोल उसको रोल करे, आप वही यहाँ पर दें। अगर सपोज ऑथर वगैरह का आप नहीं देना चाह रहे हैं तो आप ना दें, बट पोस्ट, पेजेस, कैटेगरी और कुछ भी अगर फ्लैट वगैरह से रिलेटेड ऑप्शन आते हैं तो वो जरूर दे दें आप, ठीक है। जैसे मैंने पेज और पोस्ट का ही मैं ज़्यादातर देता हूँ, मैं कैटेगरीज वगैरह का इतना नहीं साइट मैप देता हूँ। ये दोनों हो, ठीक है। Then होने के बाद आप फिर एक बार क्रॉलिंग के लिए यहाँ पर रिक्वेस्ट डालें SEO करने के बाद, ठीक है, जो भी ऑप्टिमाइज आपने किया है। तो अभी क्या होगा, क्रॉलर आके यहाँ पर क्रॉल करेगा, आपके कंटेंट को क्रॉल करेगा, आपकी इमेजेस को क्रॉल करेगा, आपके कॉन्टैक्ट फॉर्म को क्रॉल करेगा, सारी इंफॉर्मेशन लेगा। क्रॉलर क्या क्या इंफॉर्मेशन लेता है, हाईलाइटेड लेता है कि आप क्या करते हैं, क्या आपका एड्रेस है, किस तरह की सर्विसेज में है आप, क्या कंटेंट है। Then आपकी वो कंटेंट को डेटाबेस में लेता है, फिर आपके कीवर्ड्स को देखता है, मेटा डिस्क्रिप्शन को, टाइटल को देखता है। सब देखने के बाद फिर उसको आगे बढ़ाता है और डाटाबेस में वहां पर डालता है। और फिर ही आपका यहाँ पर जाके जितनी भी चीजें हैं वो रैंक होती है, रैंक में बनती हैं। क्योंकि देखो गूगल को बोलते हैं गूगल पे सर्च कर लो। आज मैं आपको बताता हूँ कि गूगल पे कुछ डेटा ज्यादा नहीं होता है, गूगल पे भी वही डेटा होता है जो वेबसाइट्स ने SEO करके फर्स्ट पेज पर लाया हुआ है। समझ रहे हैं? जैसे मैंने Digital Marketing सर्च किया तो आप देखेंगे ना ये SEO है, ठीक है। तो digitalmarketingagency.com या ब्रांड स्टोरी या फिर ये जितने भी लोग हैं ना, इन्होंने अपना डेटा बनाया हुआ है डेटाबेस गूगल पे, तो गूगल वही आपको सर्च करके दिखा रहा है।
तो गूगल के अपने खुद के प्लेटफॉर्म कौन से हैं? Google tag manager, analytics, Google lens, Google photos, ये सब चीजें अपने खुद के डेटाबेस और डेटाबेस में रहते हैं, और वो भी डेटाबेस आपका ही डेटाबेस बना के देते हैं। लाइक जब भी आप कोई फोटो लेते हैं उसको अपलोड करते हैं ड्राइव में या फिर फोटो में, तो वही डेटाबेस उनके पास सेव रहता है ना। तो इस तरह से गूगल काम करता है। Then ये सब देने के बाद हम एक बार 2 BHK flat से रिलेटेड कीवर्ड सर्च कर लेते हैं। तो ये हो एक बेसिक पेज का भी कर लेते हैं हम लोग SEO। Then आ जाओ फिर से, तो आपको समझ में आ गया होगा ना। अगर आप देखो नॉर्मल लोकल कर रहे हो तो जो भी आपकी सिटी वगैरह है, अगर वर्ल्ड वाइड कर रहे हो तो एक एक सिटी वाइज और state wise then country wise, ठीक है। तो 2 BHK flats in Bangalore, अगर सपोज हम लोग ये इंडिया वाइज कर रहे थे ना तो हम 2 BHK flats भी कर सकते थे, 2 BHK flat in India भी कर सकते थे। अभी हम बैंगलोर के लिए कर रहे हैं तो यही है। Then 2 BHK flats in Hebbal Bangalore, ये normal. 2 BHK flats in North Bangalore, अगर आपकी प्रॉपर्टी साउथ में है then आप साउथ बैंगलोर कर सकते हो। 2 BHK flats near by Manyata tech park, तो मान्यता टेक पार्क क्या मतलब है पता है? क्योंकि मान्यता टेक पार्क से बैंगलोर में ही है, तो मेन है, ठीक है, तो वो नॉर्मली चला जाएगा। इसमें यह है कि जैसे जयनगर, इंदिरा नगर, ये सब आपको दिल्ली, देहरादून, पूना, ये जो सेम नाम है ना, ये आपको इन सिटीज में भी मिल जाते हैं, ठीक है। तो देखो जैसे ये ऑप्शन मिल गया, then 2 BHK flat near Manyata tech park, ये मैंने कॉपी कर लिया। जो भी 2 BHK flat near Manyata tech park देख रहा होगा उसको वो ऑप्शन मिलेगा। जैसे देखो अगर मैं सर्च कर दूँ तो ये रहा ना, near Manyata tech park, 2 BHK flat near Manyata tech park, magic brick वगैरह के सब के आपके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो आ रहे हैं, या चाहे तो यूज कर सकते हैं, otherwise 2 BHK flats in Bangalore, ये सब चीज़ें आपको काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेशन में मिल जाए। बैंगलोर।
सिर्फ 2 BHK flat Bangalore करूँ तो देखते हैं क्या ऑप्शन आते हैं। सी, इसको आप ज़्यादा बनाएं क्योंकि 6600 से रिलेटेड है और इसके साथ में आपको ये इन्फॉर्मेशन भी मिल रही है। इसको मैंने मेन बना दिया। अभी आप डाल सकते हो book 2 BHK flats in Bangalore, 2 BHK flats। Suppose आप सिर्फ नॉर्थ बैंगलोर के लिए कर रहे हो तो नॉर्थ बैंगलोर, ठीक है, करेक्ट, ठीक है। हमारा कीवर्ड था 2 BHK flats Bangalore by 2 BHK flats in Bangalore by Manyata and Hebbal, get swimming pool, mall, big club house, price start from 60 lakh. क्या आ गया? Then flats इसी तरह से ये सेट कर देंगे। 2 BHK in Bangalore, की फ्रेज भी आपको यूज करना है, क्योंकि आप प्रॉब्लम ये भी है कि थोड़ा आपको जो लाइक मेन पेज है ना, वहाँ पर आपको थोड़ा यहाँ पर कंटेंट देना है, जो मैं अपनी वीडियो में बताया हूँ real estate website बनाने के वक्त, कि आपको थोड़ा अपना यहाँ पर कंटेंट भी डालना है हर पेज पे। 2 BHK flats के पेज पर जहाँ पर हमने अभी मैं इसको अपडेट करके एक सेकेंड इसको न्यू ऑप्शन में ओपन कर देते हैं। तो जैसे मैंने देखो यहाँ पर ये फ्लैट बनाया ना, सिर्फ 2 BHK properties in Bangalore मैंने लिखा हुआ है। तो अभी क्या करेंगे ना, आप थोड़ा सा यहाँ पर कंटेंट दे सकते हो कि लाइक 2 BHK flats, जो हमारे फ्लैट्स हैं, जैसे ड्रीम एक फ्लोर हो गया, रॉयल होम हो गया, या जितने भी फ्लोर चीज़ें हैं उन सब के यहाँ पर आप नॉर्मल नाम दे सकते हैं, उनका यहाँ पर इंफॉर्मेशन दे सकते हैं, और अपनी बेस्ट लाइक प्रॉपर्टीज़ के बारे में आप थोड़ा इन्फॉर्मेशन दे दें। 350 टू 500 वर्ड्स यहाँ पर यूज़ जरूर करें, ताकि क्योंकि स्टार्टिंग में जो नई वेबसाइट होती है ना उसको कंटेंट बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो ये जो चीज़ें आ रही है ना, ये चीज़ें तब नहीं आएंगी क्योंकि ये बहुत अच्छे कीवर्ड है। ये सिर्फ इसलिए ब्लैंक हो रहा है क्योंकि जो मेन पर्टिकुलर पेज है वहां पर इतनी सच इंफॉर्मेशन है नहीं। Then अगर आप जब ये सब चीज़ें कर लेंगे, अपना कंटेंट वगैरह यहाँ पर डाल के कीवर्ड सर्च करके ऑप्टिमाइज कर लेंगे, आपको फिर से ये लेना है और इसको क्लोज कर देता हूँ। Then Google web master tool में आपको जाना है और पेस्ट कर देना है। Then आपको फिर से इंडेक्स की रिक्वेस्ट देनी है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर URL is on Google, then आपका ये सबमिट हो गया। सो सेम विद आप 3 BHK के साथ भी कर लेंगे। Then अभी मैं ड्रीम फ्लोर, जो आपका पर्टिकुलर जो प्रॉपर्टी है उसके लिए, then आप गेम इसको एडिट कर ले। Then आपके 2 BHK से रिलेटेड ही जो कीवर्ड है वो आएंगे, क्योंकि 2 BHK का ही फ्लैट है। इसको ये कर लेता हूँ, 2 BHK flat for sale in Bangalore.
नॉर्मली जब मैं इसको देखो ये हुआ ना, क्योंकि अभी आपने देखो टाइटल भी नहीं डाला है इवन, क्योंकि इस पेज पर देखो आपको यहाँ पर समझ में आया होगा, क्योंकि इस पेज पर काफी यहाँ पर कंटेंट मैंने डाला हुआ है, ठीक है, जहां पर ये एआई हेल्प कर रहा है कि हाँ भाई क्या क्या इंफॉर्मेशन है 2 BHK flats या वगैरह की, ठीक है। तो ये काफी यहाँ पर अच्छा रहता है। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे ना, आप अपना सीधा नाम देंगे, dream floor 2 BHK 2 BHK flats in Bangalore. And हमने जो मेन कीवर्ड बनाया वो बनाया 2 BHK flat for sale in, copy कर लेता हूँ और कुछ ऐसा हम लोग मेटा डिस्क्रिप्शन बनाते हैं जहाँ पर हम ये डाल सकते हैं। We have 2 BHK flat for sales in Bangalore with, जब एमिनिटीज दे दें तो आप यहाँ पर पेज पर जा सकते हैं और ये चीज़ें आप ले सकते हो। हाँ, ये आप आराम से जो चीज़ें हैं ना वो आप ले लें। तो ये आपने डाला, लेकिन ये ज़्यादा कंटेंट हो गया, तो नॉर्मली आप इसको देखें कि आप कैसे इसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो रेरा अप्रूव्ड आप चाह रहे हैं दिखाना तो इसको रहने दें क्लिक करके, तो ना हटा देते हैं, we have हटा के सीधा 80 कर देते हैं, with 80 plus unit in a single tower, RERA approved get it by Jan 2024, जो यहाँ पर हमने डेट डाली हुई थी शायद 2024, ठीक है। Then update कर, फिर दूसरा कीवर्ड देख लो। अब यहाँ पर जो हमने मेन प्रॉपर्टी के लिए लिए थे ना, उनको भी हम यूज कर सकते हैं एज अ सेकेंडरी कीवर्ड कर दिया। के वो कीवर्ड और देख लेते हैं सेल से रिलेटेड। सपोज आपको सेल से ही रिलेटेड चाहिए ना, तो आप क्या करेंगे, जो हमने मेन कीवर्ड बनाया उसको कॉपी करके तो कीवर्ड प्लान में जाके मेन कीवर्ड रिलेटेड देखेंगे। जैसे ये देखो फ्लैट प्राइस भी आ रहा है, काफ़ी सही कीवर्ड है ये भी।
नॉर्मल कीवर्ड है, ज़्यादा डिफिकल्टी है नहीं, ज़्यादा आपको यहाँ पर ऑप्शंस जो कॉम्पिटिटर्स के हैं वो नहीं मिल रहे हैं, तो एक नॉर्मली यहाँ पर हेल्प करेगा आपको पोजीशन लाने के लिए, आपको फर्स्ट पोजीशन पर एसईओ रैंक कराने के लिए। तो हम 2 BHK का कर लिया। Then इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको अपडेट कर देते हैं एक बार, व्यू पेज। तो अब बताइए हम लोग क्या करेंगे, करेक्ट, इसको भी हम यहाँ पर URL inspection कराएंगे, रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग। तो देखो URL is not on Google, ये गूगल पर मतलब ये लाइव है पर गूगल पे जो जहाँ पर डेटा है उस पर नहीं है। तो अब हमने इसको क्रॉल करा दिया, जब क्रॉलर आएगा, स्पाइडर्स आएंगे, इंफॉर्मेशन लेंगे, then ये यहाँ पर आएगा yes URL is on Google. Then test live का सबमिट हो। तो आप टेस्ट लाइव टेस्ट भी कर सकते हैं, क्लिक करेंगे टेस्ट लाइव URL पर, रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग अगेन अगर आप चाहें तो। then आप कोर वेब वाइटल में जाकर स्पीड टेस्ट कर सकते हैं अपनी वेबसाइट का, based on mobile and desktop. तो इतने में ये यहाँ पर डेटा आ रहा है। एक बार आप एनालिटिक्स पे देखेंगे तो एक यूजर दिखा रहा है क्योंकि मैंने यहाँ पर ऐड किया हुआ है। इसको मैं एक बार मोबाइल में ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। अब मैंने इसको मोबाइल में भी ओपन कर लिया है। थोड़ा यहाँ पर टाइम तो लेगा ही।
आप यहाँ से चाहे तो Google Analytics 4 का भी ऑप्शन खोल सकते हैं। तो रियल टाइम में मैं आ जाता हूँ। रियल टाइम में एक यूज़र अभी दिखा रहा है यहाँ पे। ये 100% मतलब कि जो एक यूज़र है वो पूरा मोबाइल पर अगर ज़्यादा यूज़र्स रहेंगे तो लाइक सपोज करो 7 या 8 यूज़र्स हैं तो आपको दिखाएगा वहाँ पर। जैसे अभी मैंने मोबाइल में खोला है तो 2 यूज़र्स हैं, 50-50%। एक ऑब्वियसली मैंने एक डेस्कटॉप पर खोला हुआ है और एक मैंने अपने मोबाइल में, तो ये 2 यूज़र्स दिखा रहे हैं 50-50%, 50% डेस्कटॉप पर, 50% मोबाइल पर। तो 10-12 यूज़र्स रहेंगे या जितने भी यूज़र्स रहेंगे तो उनके परसेंटेज यहाँ पर दिखाएगा बेस्ड ऑन कि कितना डेस्कटॉप पर ओपन है और कितना मोबाइल पर ओपन है। तो ये आपको डेटा मिल गया। तो ये देखो आपको नॉर्मल यहाँ पर सारी चीज़ें मिल जाएगी कि आपका डेटा कितना, क्या इशू यहाँ पर चल रहा है। Then अगर हम डेस्कटॉप पे बात करें तो 92% परफॉर्मेंस और काफ़ी अच्छा है। और आप मोबाइल पर भी देखेंगे तो 60% यहाँ पर परफॉर्मेंस आ रही है। और जितनी भी आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिल जाती है आप उस चीज़ से यहाँ पर काम कर सकते हैं। जैसे आप अपना इमेज वगैरह के लिए फॉर्मेट वगैरह यूज़ कर सकते हैं और आप contentful paint, minimize main thread works, तो ये सब चीज़ें आप चाहें तो ओपन यूज़ करके यहाँ पर अपनी वेबसाइट को और परफॉर्मेंस और बूस्ट दे सकते हैं। और अगर हम बात करें then ये सब चीज़ें यहाँ पर हो जाएंगी। आप योस्ट SEO आपको काफ़ी इसमें हेल्प करेगा आपकी वेबसाइट को रैंक कराने के लिए, और आपको Google Search Console help करेगा आपकी वेबसाइट को रैंक, जितनी भी डेटा है उस चीज़ को आने के लिए और गूगल को क्रॉल कराने के लिए और रैंक करने के लिए। जैसे जैसे आप डेटा अपडेट करेंगे, कुछ भी नया आप ब्लॉग डालते हैं, कुछ भी नया आप कोई प्रॉपर्टी ऐड कर रहे हैं तो आप उसका साइट मैप एक बार ज़रूर चेक कर लेंगे। साइट मैप चेक करने के लिए आप यहाँ पर एक साइट मैप ओपन कर सकते हैं और जितने भी साइट मैप है ओपन करने के बाद आप ओपन साइट मैप देख सकते हैं। तो देखो ये सब चीज़ें आपको मिल जाएगी, 3 BHK, villas और कॉन्टैक्ट, ये सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलेंगे। इसके अंदर कितने URLs हैं ये सब चीज़ें मिल जाती हैं। परफॉर्मेंस के अभी यहाँ पर कोई डेटा है नहीं। परफॉर्मेंस में आप बेस्ट चूज कर सकते हैं लास्ट वीक के हिसाब से और मंथ ईयर के हिसाब से और इवन एक पर्टिकुलर डेट रेंज के हिसाब से भी। तो मैं अभी भी आपको रिकमेंड करूंगा हमारी जो SEO की प्लेलिस्ट है वो आप जाकर एक बार देखें, हमारी Google Analytics की प्लेलिस्ट आप जरूर एक बार जाके देखें, Google Search Console की भी आप प्लेलिस्ट जाकर जरूर देखें। I hope ये हमारा जो ट्यूटोरियल है हेल्प किया होगा आपको आपकी वेबसाइट जो एक real estate एजेंट से रिलेटेड या ब्रोकर या प्रॉपर्टी एडवाइस से रिलेटेड है, आप कैसे बना सकते हैं। ये पार्ट 2 था। ये पार्ट 2 बेसिकली बेस्ड था एक छोटा सा पार्ट जो आपको एसईओ से रिलेटेड हेल्प कर रहा है आपकी वेबसाइट को रैंक कराने के लिए, कीवर्ड यहाँ पर कराने के लिए, किस तरह से आप कीवर्ड सर्च करें, किस तरह से आप ऑप्टिमाइज करें योस्ट एसईओ की हेल्प लेकर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अपने रियल एजेंट्स फ्रेंड्स को ये शेयर जरूर आप शेयर करें ताकि उनको भी हेल्प हो जाए, फ्री में वो अपनी वेबसाइट बना लें, फ्री में वो यहाँ पर अपना जो भी आपको ऑप्टिमाइज कर पाए वो कीवर्ड्स को, और यहाँ पर बिजनेस यहाँ पर लेकर जरूर आए। और एक अच्छे से अपनी वेबसाइट बनाने के बाद जितने भी उनको लगता है, जितने भी उन्होंने लाइफ में गोल अचीव करने हैं वो यहाँ पर जरूर करें। और वीडियो को देखने के लिए, लाइक करने के लिए, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर करने के लिए मेरा दिल से बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को। Thank you for watching Knowledge Hunger YouTube channel.